हाल ही में aryan khan ने अपने इंस्टाग्राम पेज पर शेयर किया कि वे जल्द ही अपने पहले प्रोजेक्ट के साथ बॉलीवुड में कदम रखने जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि स्क्रिप्ट तो तैयार है, बस शूटिंग का इंतजार है। अभी ये अंदाजा नहीं लगाया जा सकता कि ये फिल्म की स्क्रिप्ट है या किसी वेब सीरीज की, लेकिन इतना तय है जो भी बनेगा वो रेड चिली एंटरटेनमेंट के बैनर तले ही बनेगा और प्रोड्यूसर पापा है ही। शहजादे आर्यन अपनी ताजपोशी के लिए बिल्कुल तैयार है और हमें भी इंतजार है कि अपने उत्तराधिकारी को बादशाह ने बॉलीवुड की जंग के लिए कितना तराशा है। ये तो बात थी फिल्म की, लेकिन अब बात करते हैं कि उनकी फिल्म चलेगी या नहीं। जो गलती बॉलीवुड के बड़े-बड़े दिग्गज अपने करियर के बीच में आके करते हैं वो aryan khan अपने करियर की शुरुआत से पहले ही कर चुके हैं। जैसे अक्षय कुमार ने जैसे ही अपने कदम जुबा केसरी की ओर बढ़ाए, दर्शकों ने अपने पांव सिनेमाघरों से वापस खींच लिए। वैसे ही aryan khan का नाम भी एनसीबी से अछूता नहीं है। aryan khan को जानना चाहिए कि जितने एक्साइटेड वो अपने पहले प्रोजेक्ट के लिए हैं, क्या उतने ही एक्साइटेड उनके दर्शक भी हैं? चलिए ये तो हमें पता चल ही जाएगा जब ये फिल्म दर्शकों को थाली में परोसी जाएगी तो दर्शक चख के बताएंगे कि ये फिल्म गुलाब जामुन जैसी मीठी है या करेले जैसी कड़वी। आप भी बॉलीवुड की चटपटी खबरों के लिए इस चैनल के साथ बने रहिए जिसका नाम है Bollywood Masala. अगर कंटेंट पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपनों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching Bollywood Masala.